मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे चैनल पे एक बार फिर से एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। आप सब लोगों का तहे दिल से मैं धन्यवाद करता हूं जो आप लोगों की वजह से ये चैनल दिन प्रतिदिन ग्रो कर रहा है। एक बार फिर शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। आज का दोस्तों जो टॉपिक है वो है हार्ट लाइन से रिलेटेड, और हार्ट लाइन से कनेक्शन क्या है आपके लव का, इसका बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है और बहुत ही आसान भाषा में आज मैं आपको इसके बारे में क्लियर कर दूंगा कि किस प्रकार से आपका जो लव और जो आपका हार्ट है, यानी कि हृदय रेखा से लव की किस प्रकार की कंडीशंस होगी, वो आज आपको यहां पर क्लियर करता हूं मैं। उसके पहले सबसे पहले अपन हार्ट ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हाथ आपके सामने ड्रॉ हो गया है और अब मैं आपको चार पॉइंट ऐसे बताने वाला हूं इसके अंदर, जिससे आपको पता चल जाएगा कि यदि कोई इंसान प्यार करता है या उसका जिंदगी में अफेयर होता है तो उसमें उसकी किस प्रकार से कंडीशंस होगी। तो पहले नंबर में मैं ये एक जो हृदय रेखा बना रहा हूं उसका संबंध है तर्जनी से। यदि किसी इंसान की हृदय रेखा तर्जनी उंगली तक जाती है, देखिए दोस्तों तर्जनी उंगली कौन सी होती है, ये वाली आपकी तर्जनी उंगली, ये तर्जनी। अगर ये पहली कंडीशंस बता रहा हूं, अगर ये पहली वाली यहां तक जाती है, इस वाले क्षेत्र को पार कर जाती है, ये जो गुरु पर्वत होता है इसके नीचे, इस क्षेत्र में अगर आती है तो बिल्कुल सीधा सीधा उस आदमी की मैं बात करता हूं तो ये प्यार के प्रति बहुत गंभीर होगा। ये इससे प्यार करना या ये जिससे प्यार करेगा, यानी दोनों आपस में जो प्यार करेंगे, इनमें से ये इंसान बहुत ज्यादा गंभीर होगा, प्यार की बात पे हर बात सोचेगा और उस पर बिल्कुल अमल करेगा। यानी सबसे लंबी लाइफ हृदय रेखा जिसकी भी होगी उसकी ये यहां तक जाएगी और इसके अलावा वो प्यार में बहुत ज्यादा गंभीर होगा। ये एक बहुत बड़ी निशानी है, बहुत बड़ी खोज है दोस्तों, जो मैं आज आपके सामने इस माध्यम से शेयर कर रहा हूं। सेकंड नंबर की मैं बात करता हूं मध्यमा से। अगर ये उंगली जो आपकी सेंटर वाली होती है जहां शनि पर्वत होता है, अगर ये निकल करके इस तरह से और यहां के क्षेत्र तक जाए तो ये सेकंड पॉइंट हो गया दोस्तों मध्यमा। ये मध्यमा उंगली तक जाने का मतलब है कि ये इंसान जिससे आप प्यार कर रहे हैं ये स्वार्थी किस्म का व्यक्ति है। थोड़ा सा नाराज जरूर हो जाएंगे मेरे वो सब्सक्राइबर या मेरे वो दोस्त, मेरे भाई, जिनके अगर हाथों में इस तरह से जा रही है, लेकिन मैं क्या करूं, नॉलेज और ज्ञान यही बताता है इस कंडीशन में कि स्वार्थी किस्म के ये लोग होते हैं। हो सकता है कि मैं गलत हूँ साबित, और अच्छा है मैं गलत साबित हो जाऊँ तो, लेकिन जो इसकी रीडिंग है, जो इसके डेटास कलेक्ट हुए हैं, उससे यही पता चलता है कि ऐसे किस्म के लोग स्वार्थी होते हैं और उन्हें दिलचस्पी नहीं होती है प्यार वगैरह में। ठीक है, वो कर लेते हैं और अपना कुछ यूज़ निकाल लेते हैं उससे। ये आप भी समझते हैं क्योंकि युवा वर्ग आप लोग हैं, आज आपकी वजह से देश चल रहा है, तो ये छोटी-छोटी बातें आप शायद समझते होंगे। तो अपना दिलचस्पी, टाइम पास जिसको बोलते हैं, वो कर सकते हैं, लेकिन गंभीर कभी भी नहीं होंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इस तरह की एक टेंशन वाली बात देखी गई है कि इस प्रकार की जिसके पास में रेखा है वो थोड़ा सा टेंशन वाली बात है। तीसरे पॉइंट की मैं बात करता हूं, अगर ये सेंटर, ये सेंटर मैं इसलिए लिख रहा हूं, आप इसको मान सकते हैं मध्यमा प्लस ये जो आपकी अनामिका होती है, इसके बीच का एरिया, न तो पूरी मध्यमा हो न पूरी सेंटर हो। यानी कि अगर मैं इसकी बात करूं आपके सामने, जैसे कि मैं ये एक और सूर्य पर्वत बना लेता हूं, तो इस पे भी नहीं होनी चाहिए, इस पे भी नहीं होनी चाहिए, ये जगह होनी चाहिए दोस्तों ये वाली। अगर ये रेखा यहां तक आ रही है, ये तीसरे नंबर वाली जो मैंने रेखा बनाई है, इस वाली उंगली के इस वाली लाइन तक, बहुत गौर करने वाली बात है, एकदम सटीक जगह है ये। तो ये जो इंसान होगा ये आसानी से प्यार में पड़ जाएगा और ये इसकी भूल मान सकते हैं या भोलापन मान सकते हैं, ये कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन ये आसानी से प्यार में पड़ने वाले लोगों में से होगा, जिसके साथ में कभी कभार धोखा भी हो सकता है, उसको चालबाजी में फंसाया भी जा सकता है, ऐसे इसके संकेत मिलते हैं। इसलिए इन लोगों को थोड़ा सा बचने की जरूरत है। हालांकि जो होगा वो तो होगा, जीवन में कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन अगर पहले से संभल जाएं तो ये फायदा उनको हो सकता है। साथ ही मैं लास्ट की बात बताता हूं आपको इसके अंदर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज और अभी इसकी जानकारी के अंदर आई है। अगर हृदय रेखा आपकी जीवन रेखा से मिल जाए, देखिए किस तरह से, जैसे कि हम जानते हैं हमारी जीवन रेखा इस तरह से होती है यहाँ पर, और अगर किसी प्रकार से ये आपकी लाइन चलते चलते, जैसे कि यहाँ से मस्तिष्क रेखा भी निकल रही होती है, इन सब को काटते काटते अगर ये रेखा झुकाव करती करती अगर आपकी इसमें मिल जाती है, तो दोस्तों ये होता है हृदय और जीवन दोनों का मिलन। इसके अंदर बहुत ही एक गंभीर किस्म की बात होगी, जिससे कि ये इंसान प्यार करेगा, अच्छा करेगा, बहुत बढ़िया लाइफ चलेगी, लेकिन गारंटी है ये इस बंदे का दिल टूटेगा। ये दिल टूटना ही इस चीज का एक घातक परिणाम देखा गया है, जो कि आप मान सकते हैं कि किस प्रकार से तकलीफ देह होता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है जब इस तरह का काम किसी के साथ में होता है। तो दोस्तों ये था आज का मेरा टॉपिक, हृदय रेखा और लव कैसे आदमी का इफेक्ट करेगा, ये आज आपको शायद जानकारी पूरी हो गई होगी। तो दोस्तों सब्सक्राइब करना न भूले, मेरे नए मेहमानों से स्वागत करते हुए निवेदन है। और इसके अलावा लाइक करें, कमेंट करें, जो भी आपका सवाल हो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं और किस तरह से मैं वीडियो को और अच्छी तरह से सुधार सकता हूं कृपया उसकी मुझे ज़रूर कमेंट करके जानकारी दें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर किसी अच्छे वीडियो के साथ। Thank you very much.